पूरे चटिस गर में आज से धान की खरेदी प्रारम हो गई है। जिसको लेकर आज बिलेगर्ड विधायकों संसदिय सचीव चंद्रद्यो राय अपने विधान सभ छेत्रके धान उपाजन केंद्रों का सुभारम किया। इस तार्तरम में आज विलैगर विधाय के उन संसदिय सचिव चंद्रदियो राय ग्राम मधाई भाटा पहुँचे जहां संसदिय सचिव राय का लोगों ने आतिस बाजी बाजे बाजे के साथ भब्य स्वागत किया। जिसके बाद संसदिय सचिव सास्किय उस्तरमाधि विध्यालाय इस्थेद नवीन धान खरिदी केंद्र मधाई भाटा पहुँचे जहां इसकूल के छातर चातराओं ने संसदिय सचिव का पुस्प वर्सा से स्वागत किया। इसके बाद राय ने केद्र सरकार के उपलग्धियों के बारे में बताया और कहा कि मधाई भाटा में धान खरिदी केंद्र खोलने के मांग बरसो पुराने की जिसको आज कांग्रेस सरकार में पूरा किया है। यहां खरिदी केंद्र के खुल जाने से पैसा और समय दोनों की ही बचत होगी। साथ ही उन्होंने जै जवान जै किसान का नारा भी लगाया। इसके बाद संसदी सच्चिव का कफिला सरसीवा धान खरिदी केंद्र पहुचा जहां संसदी सच्चिव ने फीता काट कर विधिवत तराजु की पूजा अर्चना कर यहां भी स्वैम धान की तौल कर खरिदी केंद्र का सुभारम किया। आज शक्रिश कर प्रदेश के सुच्ची मुख्य मंतरी मानने भुपेज बगेल जी और हमारे खाज मंतरी आदर्णी अमर्दी भगत जी प्रिशी मंतरी आदर्णी रविंद्र चोबे जी और सागारिता मंतरी आदर्णी प्रेम साइज जी जी आज सहयोग से आसिरवाद से इस शेत्र में बहुत सारे थां खरिदी केंदर की शुबात कोई है जिनमें से मदाईवाट आजाए हैं हमने आज यहां नविन खरिदी केंदर की आज सुबारम किये हैं निश्जी थी किसानों में हरसो उल्वास के वातावरन है। किसान खूस है, गदगद है, काफी पुरानी मांग रही है। किसानों की इस चेत्र की जो पुरानी मांग थी, किसान दस किलमीटर से अधिक दूरी पर जाके अपने फसल की खरिदी विक्री करते थी, निश्ची थी ये बड़ी सवबात मिलने से इस छेत्र की पिसानों में एक हर सकावातावरन निर्मित होई है। चकरदा के में किसानों को मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ।